मैं Seema Mathur. आज का टॉपिक है बेटा प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति करेंगे हम इंडियन पॉलिटी में, ठीक है, जिसमें से एक नंबर आपका जरूर पक्का है, एक नंबर का क्वेश्चन आना ही आना है, ठीक है। देखो राष्ट्रपति का जिक्र किस भाग में? पाँच में है, ओके जी। यूनियन संघ है, अनुच्छेद बावन से लेके इक्यावन तक इसकी प्रसारित किया गया। प्रेसिडेंट को राष्ट्रपति कहते हैं, वाइस प्रेसिडेंट को उपराष्ट्रपति बोलते हैं। यूनियन मिनिस्टर कौन होते हैं बेटा? केंद्रीय मंत्री परिषद, एजीआई, उच्चतम न्यायालय, कैग नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक होता है। अब इससे आगे बढ़ते हैं बेटा, इन सारी चीज़ों को डिटेल में करेंगे और इससे आगे करेंगे। तो देखिए आपके सामने राष्ट्रपति बेटा अनुच्छेद बावन से अनुच्छेद बैसठ, ठीक है। भारत का राष्ट्रपति होगा अनुच्छेद बावन में कहा गया है। राष्ट्रपति संघ की कार्यपालिका का प्रमुख होता है और इसकी योग्यताएं क्या है? भारत का नागरिक होना चाहिए, न्यूनतम आयु पैंतीस वर्ष, वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है, ठीक है, और लोकसभा का सदस्य होना चाहिए। अब कार्यपालिका में देखो राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मंत्री परिषद होते हैं। बेटा ध्यान रखिए, एक नंबर का क्वेश्चन आपके पेपर में कोई भी एग्जाम हो आना ही आना है। और जो मैंने येलो कलर से कर रखा वो क्वेश्चन कई बार आ चुका है। अच्छा ओके जी, आगे देखते हैं। अब इसका चुनाव कैसे होता है। देखो लोकसभा के निर्वाचित सदस्य और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य और एमएलएज ऑफ स्टेट्स उनके द्वारा होता है। उनतीस राज्य हैं, दो केंद्र शासित प्रदेश हैं, दिल्ली एंड पांडुचेरी। और किस अनुच्छेद में आता है इसके चुनाव का जिक्र? चौवन अनुच्छेद में आता है, यानी कि आर्टिकल फिफ्टी फोर में जिक्र किया गया है प्रेसिडेंट के चुनाव का। ओके जी, अब इन सारी सभी चीज़ों से मिलकर राष्ट्रपति को वोट करते हैं, उससे इसका क्या होता है, चुनाव होता है। इससे आगे इसकी शक्तियों का प्रचार के बारे में पढ़ते हैं बेटा। अब अब इसकी चुनाव पद्धति कैसी है? देखो सिंगल ट्रांसफरेबल वोटिंग सिस्टम यानी कि एकल संक्रमणीय वोट पद्धति है। जितने कैंडिडेट होंगे सबको वोट देना ही देना होगा। प्रायोरिटी के आधार पर होता है, फिर जिसके अधिक जिसको प्राप्त होते हैं उसी को बनाया जाता है। जैसे कि रामनाथ कोविंद को चुना गया था फर्स्ट पे, ठीक है। अब शपथ कौन दिलाता है? सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश होता है बेटा, वो राष्ट्रपति को क्या दिलाता है? शपथ दिलाता है। जो हमारे उच्चतम न्यायालय के सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश होते हैं वो इन्हें शपथ ग्रहण कराते हैं। अब राष्ट्रपति की चुनाव पद्धति के बारे में भी हमने पढ़ा। इससे आगे हम बढ़ते हैं अब कि इसके अधिकार क्या हैं, चुनाव कैसे होगा, वो सारा, ठीक है। अब देखो, महाभियोग के द्वारा हटाया जा सकता है, इसका जिक्र किस अनुच्छेद में? इकसठ में है। अब एक संसद होती है हमारी, ठीक है, उसमें लोकसभा राज्यसभा के सदस्य होते हैं। अब स्टेप फर्स्ट क्या होती है, वन फोर्थ लोग लिखित में अगर नोटिस देंगे राष्ट्रपति को, चौदह दिन बाद वो दो तिहाई वोट से होंगे जो प्रस्ताव आगे बढ़ेगा। फिर राज्यसभा में दो तिहाई वोट होंगे तो राष्ट्रपति हटा दिया जाएगा। यानी कि एक दूसरे से क्या है बेटा, कनेक्टेड हैं सारी चीज़ें, ठीक है। एक अकेले ही कोई भी इसको बदल नहीं सकती, ठीक है, इसकी एक प्रक्रिया है। आगे देखते हैं आप राष्ट्रपति के आधार अधिकारों के बारे में। राष्ट्रपति निम्नलिखित की नियुक्ति करता है, किन किन की करता है आप देखो, प्रधानमंत्री की सलाह पर मंत्री परिषद की, सर्वोच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की, एजीआई की, लोक सेवा के आयोग के अध्यक्ष की और सदस्यों की, वित्त आयोग के सदस्यों की, राज्यों के राज्यपाल की यानी कि एलजी की, ठीक है। राष्ट्रपति संसद का क्या होता है बेटा, अभिन्न अंग होता है और संसद द्वारा पारित विधेयक राष्ट्रपति के अनुमोदन के बाद ही क्या बनता है, कानून बनता है, यानी कि उसकी अनुमोदन के बाद ही किसी को कानूनी रूप से पारित किया जा सकता है, कानून नया बनाया जा सकता है। किसके द्वारा, संसद द्वारा, अगर राष्ट्रपति की क्या हो बेटा, अनुमोदन हो तो, ठीक है। इसके अलावा नहीं बनाया जा सकता किसी भी कानून को। अब इससे आगे बढ़ते हैं, इतने अधिकार, अब यहाँ से क्वेश्चन निकल सकता है कि राष्ट्रपति के अधिकार कौन कौन से, किन किन नियुक्तियाँ करते हैं, तो आप ध्यान से देखिएगा, ठीक है। अगर पूछा जाए राज्यों के राज्यपाल की कौन करता है, तो वो कौन करता है, राष्ट्रपति ही करता है। ओके जी, इससे आगे very important points, most important, यहाँ से क्वेश्चन जरूर निकलेगा। राष्ट्रपति का अनुच्छेद बहत्तर के अंतर्गत किसी अपराध के लिए दोषी ठहराए गए व्यक्ति की सजा को माफ़ करने की शक्ति प्रदान है, इन्हें यानी कि अधिकार है। देश की तीनों सेनाओं का प्रमुख राष्ट्रपति ही होता है। राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे देता है बेटा, उपराष्ट्रपति को देता है। संसद के सदस्यों को चुनने की शक्ति किसके पास होती है, राष्ट्रपति के पास होती है। अब ये कौन कौन से शक्ति के दौरान चुन सकता है, देखो लोकसभा से दो चुन सकता है आंग्ला भारतीय समुदाय की, और राज्यसभा से बारह, जो कला, साहित्य, पत्रकारिता, विज्ञान, सामाजिक कार्यों में निपुण हो। अब संसद के दोनों सदनों का संयुक्त सत्र भी कौन बुला सकता है, राष्ट्रपति बुला सकता है बेटा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, कि संसद के दोनों सदनों का संयुक्त सत्र कौन बुला सकता है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वो राष्ट्रपति ही बुला सकता है। इकलौता व्यक्ति ऐसा है जो जिसके पास ये पावर है।
तो आपके पेपर में क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है, चाहे कोई भी क्यों ना एग्ज़ाम हो जिसमें जीएस का पार्ट आता हो, पॉलिटी का पार्ट आता हो, सभी में। ओके बेटा, इससे आगे और बढ़ते हैं, अब थोड़ा सा और पढ़ते हैं, ठीक है। राष्ट्रपति की आपातकालीन इमरजेंसी शक्तियाँ कौन सी है? तीन प्रकार की प्राप्त है बेटा, और आपातकाल का प्रावधान है, ठीक है। देखो अनुच्छेद तीन सौ बैसठ में क्या है? राष्ट्रीय आपातकाल है। तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासन है राज्यों में। अनुच्छेद तीन सौ साठ में क्या है? वित्तीय आपातकाल है, ठीक है। अब इसमें युद्ध, बाह्य आक्रमण और विद्रोह वगैरह होते हैं, ठीक है। अब तीन बार राष्ट्रीय आपातकाल लगा है, कब कब? बैसठ में भारत चीन युद्ध के दौरान, इकहत्तर में भारत पाक युद्ध के दौरान, उन्नीस सौ पचहत्तर में आंतरिक अशांति के आधार पर लगा था। सिर्फ तीन ही बार क्या लगा? राष्ट्रीय आपातकाल केवल लगा है बेटा, ठीक है। अब एकमात्र व्यक्ति जो दो बार राष्ट्रपति बने हो वो कौन थे? राजेंद्र प्रसाद थे। पहली महिला राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल थी और ये कहाँ से थी? राजस्थान से थी बेटा, ठीक है। निर्विरोध जीतने वाले राष्ट्रपति कौन थे? नीलम संजीव रेड्डी। कितने राष्ट्रपति की मृत्यु उनके कार्यकाल के दौरान हुई थी? देखो जाकिर हुसैन की हुई थी और फखरुद्दीन अली अहमद की, ठीक है। इनकी मृत्यु उनके कार्यकाल के दौरान हुई थी। अब इम्पोर्टेंट आर्टिकल देखो, बावन में किसका था? राष्ट्रपति होगा एक भारत का। चौवन में निर्वाचन है राष्ट्रपति का, और इकसठ में उसको महाभियोग के द्वारा किस प्रक्रिया द्वारा हटाया जा सकता है, वो मैंने डिटेल आपको बताई है बेटा सारी। अब आते हैं क्वेश्चंस पे कि कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं आपके इम्पोर्टेंट। देखिए, राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदनों के लिए कुल कितने सदस्यों को नामित किया जा सकता है बेटा? कितने को किया जा सकता है? चौदह को करता है। दो आंग्ला थे और बारह वे थे, ठीक है। भारत का राष्ट्रपति किसका अभिन्न अंग है? संसद का अभिन्न अंग है, ठीक है, संसद का। राज्यसभा के लिए राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्य नामित किए जाते हैं? बारह किए जाते हैं, ठीक है। सदस्य कितने नामित करेगा? बारह, ठीक है। और कुल कितने सदस्यों को नामित किया जा सकता है दोनों सदनों में? वो चौदह है बेटा, ध्यान रखना डिफरेंस, ठीक है। ये राज्यसभा की बात कर रहा है, वो संसद की बात कर रहा है। तो मेरी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करें।